हेलो दोस्तों, आप लोगों का स्वागत हमारे R B official zero seven में। आज हम लोग फिर से एक न्यू रिक्रूटमेंट के बारे में बात करने वाले हैं, जो Railway की ओर से Upcoming भर्ती 2024 के लिए आपका न्यू अपडेट प्रोवाइड होने वाला है। यहाँ पे आप देख सकते हैं आपका Railway RRB JE भर्ती 2024 के लिए आपका Notification अपडेट आपको होने वाला, वही आज मैं आज बात करने वाले हैं। उसी प्रकार से यहाँ पे आप देख सकते हैं आपका railway recruitment board RRB railway भारतीय Railway की ओर से आपका न्यू अपडेट प्रोवाइड किया जाएगा। आपका JE के लिए, junior engineer के लिए, junior engineer information technology के लिए, आपका डिपोट मटेरियल सुपरिटेंडेंट के लिए, DMS के लिए, और यहाँ पे केमिकल आप देख सकते हैं असिस्टेंट के लिए, CMA के लिए आपका रिक्रूटमेंट आउट किया गया है। उसी प्रकार से जो भी कैंडिडेट जिस कैटेगरी के बेसिस पे आते हैं उस बेसिस पे आप यहाँ से देख सकते हैं। यहाँ पे आपका फोर कैटेगरी में आपका डिस्ट्रीब्यूट किया गया नंबर ऑफ पोस्ट। यहाँ पे JE के लिए, DMS के लिए और CMS और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के लिए आपका ए IT के लिए भी निकाला गया है। यहाँ पे नंबर ऑफ वैकेंसी आपका अराउंड थर्टीन थाउजेंड प्लस आपका वैकेंसी यहाँ पे आने वाला है। ऑल इंडिया ओवर कहीं से भी कैंडिडेट आते हैं तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इसी प्रकार से स्टार्टिंग डेट आपका यहाँ पे हो जाएगा जून 2024, आपका फर्स्ट या सेकेंड वीक में आपका एक्टिव लिंक हो जाएगा और Last Date रहने वाला है जुलाई 2024। जो भी कैंडिडेट JE के लिए और यहाँ पे आपका इस पोस्ट के लिए आप वेट कर रहे हैं तो आप इस फॉर्म को आप भर सकते हैं और अच्छे से तैयारी करके आप Railway में सूटेबल जॉब प्राप्त कर सकते हैं। आपका पे स्केल यहाँ पे आपका thirty five thousand four hundred plus आपको अदर अलाउंसेस भी ऐड करके आपका बेस्ट पे स्केल रहने वाला है। उसी बेसिस पे आपका एजुकेशन आपका यहाँ पे इंजीनियरिंग डिग्री होना चाहिए, डिप्लोमा किए हैं या P G D C A किए हैं या B S C, B S C किए हैं या बी सी ए किए हैं या बी टेक किए हैं तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। जितना हायर से हायर एजुकेशन है वो आप उस पोस्ट के लिए आप जिस पोस्ट में आप एजुकेशन के अंडर पे आते हैं उस बेसिस पे आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट प्रोवाइड किया जाएगा 18 से लेकर आप 33 ईयर तक आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। उसी प्रकार से यहाँ पे एज रिलैक्सेशन भी आपको प्रोवाइड किया जाएगा। आप ओबीसी कैंडिडेट के हैं तो आपका थ्री ईयर का एज रिलैक्सेशन मिलेगा। आप पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के हैं तो आपका five year sorry ten year का एज रिलैक्सेशन मिलेगा। और एससी या एसटी कैंडिडेट के हैं तो आपका यहाँ पे आपका फाइव ईयर का एज रिलैक्सेशन मिलेगा। जो भी कैंडिडेट जिस कैटेगरी के बेसिस पे आते हैं उस बेसिस पे यहाँ से आप देख सकते हैं। एप्लीकेशन फ़ी लिया जाएगा U R O B C candidate के लिए आपका five hundred rupees, S C S T P W D और फीमेल कैंडिडेट के लिए आपका टू फिफ्टी रुपीज़। आप यहाँ पे डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड और नेट बैंकिंग और चालान के बेसिस पे आप ऑनलाइन मोड से एप्लीकेशन फ़ीस सबमिट कर सकते हैं। सिलेक्शन प्रोसेस आपका यहाँ पे CBT test, computer based test आपका एमसीक्यू क्वेश्चन रहने वाला है। आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और मेडिकल होगा। थ्री फेजेस में आपका यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसेस आपको कंप्लीट किया जाएगा। उसी प्रकार से यहाँ पे आपका सीबीटी वन यहाँ पे आपका पैटर्न आपका दिया गया है सिलेबस के लिए। आप फर्स्ट में आप देख सकते हैं मैथमेटिक्स और यहाँ पे आपका जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग रहने वाला है, जनरल अवेयरनेस रहने वाला है और जनरल साइंस रहने वाला है। आपका यहाँ पे थर्टी, ट्वेंटी फाइव, फिफ्टीन और थर्टीन यहाँ पे आपका नंबर ऑफ क्वेश्चन रहेगा। टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन आपका हंड्रेड रहने वाला है। उसी प्रकार से आपका मार्क्स डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा और यहाँ पे आपका यहाँ पे ड्यूरेशन ऑफ टाइम आपका नाइन्टी मिनट का यहाँ पे प्रोवाइड किया जाएगा। इसी प्रकार से आपका सेकेंड आपका सी बी टी टू आपका यहाँ पे ये सेकेंड पेपर होगा। सेकेंड पेपर में आप देख सकते हैं जनरल अवेयरनेस और फिजिक्स केमिस्ट्री आपका बेसिक कंप्यूटर एप्लीकेशन रहने वाला है, basic environment and pollution control के लिए रहेगा और यहाँ टेक्निकल यहाँ पे रहने वाला है। उसी प्रकार से यहाँ पे आपका फिफ्टीन फिफ्टीन टेन टेन और यहाँ पे आपका हंड्रेड मार्क्स का टेक्निकल राउंड रहने वाला है। उस प्रकार से आपका यहाँ पे टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन आपका फिफ्टी रहने वाला है। टाइम ऑफ ड्यूरेशन आपका यहाँ पे आपका वन ट्वेंटी मिनट आपका यहाँ पे प्रोवाइड किया जाएगा। उसी प्रकार से जो भी कैंडिडेट इस फॉर्म को अप्लाई करना चाहते हैं अच्छे से तैयारी करके आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। 2024 के लिए आपका न्यू अपडेट प्रोवाइड किया गया। यहाँ पे आप ऑनलाइन मोड से आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। जॉब लोकेशन ऑल इंडिया पर कहीं से भी कैंडिडेट आते हैं तो और यहाँ पे जो भी सिलेक्शन होता है आप ऑल इंडिया पर कहीं भी आपको जॉब प्रोवाइड कर दिया जाएगा। आपको simply official website W W dot Indian railway dot G O V dot in में जाकर आप सिंपली चेकआउट कर सकते हैं। यहाँ पे इंपॉर्टेंट डेट मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा, आप अच्छे से चेकआउट करके आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। जैसे ही एक्टिव लिंक होगा वहाँ पे आपको शॉप मैं आपको एक सेपरेट वीडियो बना के मैं आपको प्रोवाइड करा दूँगा। आप अच्छे से चेकआउट करके यहाँ पे RRB JE के लिए आप अच्छे से तैयारी कर सकते हैं। आई होप कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा और भी वीडियो देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आज के लिए इतना ही, थैंक यू.